मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
उत्तर प्रदेश में फिर करवट लेगा मौसम, इन जिलों में आंधी बारिश की संभावना। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश में भीषण गर्मी का सितम जारी है। सुबह से ही चिलचिलाती धूप लोगों को परेशान करने लगती है। सूबे में भीषण गर्मी के बीच एक राहत भरी खबर है। mausam vibhag ने यूपी के कई जिलों में और कई इलाकों में तेज हवाओं के साथ हल्की बारिश होने का अनुमान जताया है। mausam vibhag ने इसे लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया है। प्रदेश के कई इलाकों में, खासकर यूपी, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उनतीस अप्रैल के बीच बारिश, तेज हवा के साथ आंधी तूफान की संभावना है। mausam vibhag के मुताबिक सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, अलीगढ़, मथुरा, आगरा, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर, झांसी, ललितपुर आसपास के इलाकों में चालीस से साठ किलोमीटर घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने की संभावना है। इसके साथ ही ओलावृष्टि के साथ बारिश होने का भी अनुमान है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने दिल्ली एन सी आर के कई इलाकों में ओलावृष्टि के लिए ऑरेंज और रेड अलर्ट भी जारी किया है। आंधी और बारिश होने के कारण तापमान में कुछ कमी देखने को मिल सकती है। यही नहीं, न्यूनतम तापमान में काफी गिरावट देखने को मिलेगी। दिल्ली एन सी आर के साथ साथ पश्चिमी यूपी में कहीं हल्की तो कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। बेमौसम बारिश मध्य प्रदेश में थमने का नाम नहीं ले रही है। बारिश के साथ ही चलने वाली तेज हवाएं आम जनजीवन को अस्त व्यस्त कर रही हैं। बेमौसम बारिश का सिलसिला भी देखने को मिला है। कई जिलों में तेज आंधी और बारिश हुई। रतलाम, झाबुआ, धार, मंदसौर, छिंदवाड़ा, आगर मालवा, राजगढ़ और सिवनी में बारिश हुई। मौसम विशेषज्ञों ने दी जानकारी के मुताबिक आने वाले कुछ दिनों में मौसम इसी तरह बना रहेगा। आखिर अप्रैल के सप्ताह में बारिश और आंधी का दौर रहेगा। शनिवार को भी कई जिलों में बारिश और वज्रपात का अनुमान जताया गया है। भोपाल, शाजापुर, बड़वानी, इंदौर और उज्जैन सहित कई जिलों में बारिश हो सकती है। रीवा संभाग में मौसम में बदलाव देखने को मिला। शाम से ही रीवा में तेज आंधी चली। mausam vibhag ने बताया कि बारिश के कारण गर्मी का असर कम हो गया है। वहीं किसानों की चिंता भी बढ़ गई है। मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर दिव्या सुरेंद्र ने बताया कि चौबीस घंटे में भोपाल, शाजापुर, बड़वानी, इंदौर और उज्जैन सहित कई जिलों में बारिश हो सकती है। उन्होंने बताया कि अप्रैल के आखिरी सप्ताह में बारिश आंधी का दौर जारी रहेगा। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, साइक्लोनिक सर्कुलेशन और ट्रफ लाइन की वजह से पिछले छह दिनों से अलग अलग क्षेत्र में बारिश हो रही है। mausam vibhag ने तीस अप्रैल के लिए ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी किया है। ऑरेंज अलर्ट जारी करने वाले जिलों में ओले भी गिर सकते हैं। शुक्रवार को उत्तर और पश्चिम हिस्से में ग्वालियर, नीमच, मंदसौर, आगरमालवा, राजगढ़, शाजापुर, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, विदिशा और सागर में ओले बारिश का अलर्ट जारी किया गया था। इन जिलों में बारिश का अनुमान शाजापुर, आगरमालवा, राजगढ़, गुना, बुरहानपुर, खंडवा, हरदा, देवास, सीहोर, रायसेन, विदिशा, नर्मदापुरम, कटनी, उमरिया, मैहर, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी में येलो अलर्ट है। अलग अलग स्थानों पर सक्रिय छह मौसम प्रणालियों के असर से अरब सागर से नमी आने का सिलसिला शुरू हो गया है। इससे शुक्रवार को सुबह से ही प्रदेश के अधिकतर जिलों में मौसम का मिजाज बदल गया है। तेज रफ्तार से हवाएं चलने और बादल बने रहने के दिन के तापमान में एक से लेकर सात डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज की गई। इससे तपिश से राहत मिली। मौसम से जुड़ी जानकारी के लिए लाइव मौसम खबरों के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।